CAA और एनआरसी को लेकर जो प्रोटेस्ट हुआ लंबे समय तक, उसके बाद वो ठंडे बस्ते में गया, लेकिन अब एनआरसी तो नहीं, लेकिन CAA का नोटिफिकेशन सरकार, भारत सरकार की तरफ से जारी कर दिया गया है, उसे अब लागू किया जा रहा है। और इस अधिनियम में क्या-क्या है उस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ कौशिक डेका सर है। सर, ये जब CAA आता है तो एक बड़ा फैशनेट करके बताया जाता है, चाहे सत्ताधारी दल हो चाहे विपक्षी दल हो। अगर गृह मंत्री की गाड़ी के नंबर प्लेट पे CAA नजर आ जाता है तो एक वर्ग होता है कि एकदम कि अरे देखो नंबर प्लेट ऐसा है। ये CAA है क्या और इसको लेकर के भ्रम की स्थिति क्यों है?
CAA एक तरह से तो बहुत सिंपल है कि तीन जो भारत के नेबरिंग कंट्रीज़ है, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, इनमें जो छह कम्युनिटी है जो भारत में 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में घुस गया हो और इलीगली रह रहा हो कम से कम पाँच साल, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब एक वेब पोर्टल खोल देंगे जहाँ पे वो सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि हम पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से पहले कहा गया था, लेकिन CAA के लॉ में जो कानून है CAA के citizenship amendment act, उसमें कहीं ये लिखा नहीं हुआ कि रिलीजियस प्रोसिक्यूशन के वजह से वो आए, वो किसी भी वजह से आए हो, वो अप्लाई कर सकते हैं और उनको आफ्टर वेरिफिकेशन अगर सरकार संतुष्ट है, अथॉरिटी संतुष्ट है, तो उनको सिटीजनशिप देने की प्रावधान है। यहाँ पे किसी के सिटीजनशिप जाने की बात नहीं, इंक्लूजन की बात है। अब यहाँ पे पहला समस्या ये बताया गया कि, कि मुस्लिम क्यों नहीं है, तो सरकार की तरफ से लॉजिक ये आया कि क्योंकि इन तीन कंट्रीज में मुस्लिम की प्रोसिक्यूशन, वो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है, होने की कोई संभावना नहीं है, तो इसलिए हमने ये प्रावधान मुस्लिम के लिए नहीं रखा। ठीक है, अगर वो बात सच था, लेकिन आ, कानून में वो बात नहीं बताया गया कि ये सिर्फ रिलीजियस प्रोसिक्यूशन की वजह से। अब हम इसके आगे अगर जाएं तो असम में भी ये विरोध हुआ। असम में विरोध इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ से जो एक समस्या बहुत सालों से चल रहा है, बांग्लादेशी इमिग्रेशन, इलीगल इमिग्रेंट्स, उनमें हिंदू और मुस्लिम दोनों होते हैं। तो असमीज लोग या नॉर्थ ईस्ट के लोगों का कहना है कि हिंदू हो या मुस्लिम हो, बांग्लादेशी जो है हमारे लिए ख़तरा है, हमारे आइडेंटिटी के लिए ख़तरा है। तो ज़्यादातर हिंदू बांग्लादेशी को अगर आप सिटीजनशिप दे दोगे तो हमारे लैंग्वेज, कल्चर, इनमें ख़तरा आ जाएगा, डेमोग्राफी चेंज होगा। तो ये इसलिए उन लोगों के ये इंक्लूजन की वजह से वो चाहते हैं कि किसी को भी ना दिया जाए, वो हिंदू को भी ना दिया जाए। और यहाँ पे विरोध ये हो रहा है कि मुस्लिम को क्यों नहीं दिया जा रहा है। तो दो अलग-अलग वजह से विरोध हो रहा है, लेकिन CAA की मेन प्रावधान इंक्लूशनरी है। मुझे नहीं लगता बहुत सारे ऐसे इलीगल इमिग्रेंट्स इन छः कम्युनिटी के भारत में है, मुझे नहीं लगता ये आंकड़ा लाख तक भी पहुँच जाएगा। एक लॉन्ग टर्म वीज़ा पे 2018 के अगर आंकड़ा देखा जाए तो कम से कम तीस बत्तीस हज़ार लोग हैं और उनके साथ और जोड़ दीजिए, क्योंकि ये भी सच है कि हमारे जितने भी लूप होल्स हैं तो कोई भी ऐसे इलीगल इमिग्रेंट सालों तक बैठे नहीं रहते हैं कि सिटीजनशिप कोई आके देगा। वो पेपर वर्क कर लेते हैं, वो हिंदू हो मुस्लिम हो, जो भी आते हैं इलीगली धीरे धीरे पेपर वर्क कर लेते हैं और एसिमुलेट हो जाते हैं। तो मुझे नहीं लगता बहुत सारे लोग एप्लीकेशन के लिए भागेंगे, बट ठीक है, सरकार ने एक प्रावधान किया है, इसको लेके दोनों ही पक्ष थोड़ा भ्रम फैलाने की कोशिश करें। एक एक पक्ष जो सत्ताधारी पक्ष है वो ये बताने की कोशिश करते हैं कि हम सारे हिंदुओं के ख्याल रख रहे हैं, हालाँकि पाँच और रिलीजियस ग्रुप भी है, और दूसरे साइड ये बताने की कोशिश करें ये मुस्लिम को भारत से भगाने की एक प्रक्रिया है, जो भी सच नहीं है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा ये एक इंक्लूशन का प्रोसेस है।
तो जो असम में प्रोटेस्ट है वो उनकी लड़ाई भाषाई अस्मिता और इसको लेकर के है, लेकिन जैसे ही ये CAA का नोटिफिकेशन आता है तो क्या वजह होती है कि शाहीन बाग में पुलिस मार्च करने लग जाती है, लखनऊ के कुछ इलाकों में गश्त बढ़ जाती है, क्यों इसको सेंसिटिव तौर पे देखा जाता है?
क्योंकि लास्ट टाइम भी आपने देखा शाहीन बाग में या ऐसे जहाँ पे मुस्लिम प्रधान जगह है वहाँ पे विद्रोह हुआ, विरोध हुआ, तो शायद इसलिए लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बिगड़े ना इसलिए कर रहे हैं। ये मैं कहूँगा कि मुस्लिम को इंक्लूड करना चाहिए था, नहीं चाहिए था, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन जिस बेस पे कि मुस्लिम लोगों के सिटीजनशिप चला जाएगा इसके वजह से, या हम कागज़ नहीं दिखाएँगे, ये सब जो बातें हैं ये भ्रम है, इस प्रोटेस्ट का आधार नहीं है। प्रोटेस्ट होना चाहिए, इस बात पे प्रोटेस्ट कर सकते कि मुस्लिम को क्यों इंक्लूड नहीं किया गया, वो संविधान में कहा जाता है सबको एक तरीके से देखना चाहिए, लेकिन उसमें भी रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस के बात आते हैं। अब ये जो सरकार ने तर्क दिया है कि वहाँ पे जो पर्सिक्यूटेड है हम उनको एक सुविधा दे रहे हैं, रिफ्यूजी के तरह जो आए हैं, अगर वो तर्क है तो कानून में वो तर्क आना चाहिए था, वो नहीं है। तो दोनों पक्ष में ही थोड़े बहुत मैं कहूँगा मिथ्या के आश्रय लिया है, तो सारी बातें क्लियर करना चाहिए दोनों ही पक्ष को और देश को भ्रमित नहीं करना चाहिए।
अच्छा, जैसे इसमें ये है हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई, लेकिन अगर भूटान का बौद्ध होगा तो उसे नागरिकता नहीं मिलेगी क्योंकि वो तीन देशों की लिस्ट में नहीं है। श्रीलंका का तमिल होगा उसे भी नागरिकता नहीं मिलेगी क्योंकि वो इस लिस्ट में नहीं है। मतलब एक तरीके के ये क्लॉज फिक्स हैं कि इन्हीं इन्हीं लोगों को दी जा सकती है नागरिकता। आप सर, कौशिक सर जो है इंडिया टुडे ग्रुप के नॉर्थ ईस्ट के एडिटर भी हैं, आपके पास वहाँ से कोई सूचना आई कि असम में किस तरीके की प्रतिक्रिया इस पे?
असम में थोड़ा बहुत विद्रोह होगा, जैसे आशंका है, विद्रोह मतलब विरोध होगा।
आशंका है,
जैसे पहले भी हुआ था। लेकिन अगर आप सवाल मुझे आगे ये करने वाले चुनाव में इसका कोई प्रतिक्रिया होगा या प्रभाव होगा तो मुझे नहीं लगता कोई ख़ास प्रभाव होगा।
तो कौशिक सर ने बहुत अच्छे से समझाया। मैं आपको जो पॉइंट टू पॉइंट है वो आपको पढ़ के सम, समझा देता हूँ। इसमें किसी की नागरिकता जाने की बात नहीं है, जो पहले ही साफ हो गई। लेकिन और मैं आपको स्पेसिफिक बता देता हूँ, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 भारत के तीन पड़ोसी राज्य देशों से धार्मिक आधार पर प्रताड़ित होकर भारत आए शरणार्थियों को, जिन्होंने 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में शरण मांगी थी, उनको भारत की नागरिकता का अधिकार देने का कानून है। ये एक मुख्य पॉइंटर है, ये कोई सरकारी कागज नहीं है। आ, ऐसी बात है। तीन देश कौन है? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश। छह माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन है? हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई। प्रमुख मुद्दे क्या हैं? पुनर्वास और नागरिकता की कानूनी बाधाओं को दूर करना, दश, दशकों से पीड़ित शरणार्थियों को सम्मानजनक जीवन देना, नागरिकता के आधार पर सांस्कृतिक, भाषिक, सामाजिक पहचान की रक्षा होगी। नागरिकता संशोधन कानून के संदर्भ में कई गलत फहमी गलत फहमियाँ फैलाई गई हैं। ये बात भी इसमें लिखा है कि ये नागरिकता देने का कानून है। CAA से किसी भी भारतीय नागरिक की नागरिकता नहीं जाएगी, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। ये केवल उन लोगों के लिए है जिन्हें वर्षों से उत्पीड़न सहना पड़ा, जिसकी वजह से दुनिया में भारत के अलावा, जिनके पास दुनिया में भारत के अलावा कोई जगह नहीं है। भारत का संविधान हमें अधिकार देता है कि मानवतावादी दृष्टिकोण से धार्मिक शरणार्थियों को मूलभूत अधिकार मिले और ऐसे शरणार्थियों को नागरिकता प्रदान की जाए। कोविड महामारी के कारण लागू करने में देरी हुई, लेकिन अब हम इसे लागू कर रहे हैं। हमने हमारे 2019 लोकसभा चुनाव मैनिफेस्टो में कहा था, हम पड़ोसी देशों के प्रताड़ित धार्मिक अल्पसंख्यकों के संरक्षण के लिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है। आज वादे को कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट्स के साथ पूरा किया। ये एक तरीके से आप कहेंगे भारतीय जनता पार्टी का पक्ष है और ये बात लिखी गई है। आ, <clears throat> नीचे की एक दो लाइनें छोड़ दी जाए तो ये ऊपर के मोटे मोटे तथ्य हैं जिस पर हमें बात करनी चाहिए और सबको जानना चाहिए, इसलिए कि कहीं पे शांति भंग ना हो, कहीं पे बलबा की स्थिति ना हो। जैसे फ़र्ज़ कीजिए मैं जोधपुर गया था और जोधपुर में ऐसे पहाड़ी छोटी सी है, उस पहाड़ी के उस पार एक कृष्णा कॉलोनी नाम की जगह है। कृष्णा कॉलोनी में आई थिंक सैकड़ों की संख्या में भील समुदाय के लोग रहते हैं, जो सिंध प्रांत, पाकिस्तान के सिंध प्रांत से वाप यहाँ हिंदुस्तान आए और बहुत सारे ऐसे हैं जो 2014 से पहले आ गए। कुछ ने नागरिकता के प्रयास किए, कुछ ने बहुत हाथ पैर चलाए, लेकिन नहीं मिली। और वो अभी भी एक तरीके से एक झोपड़ियाँ हैं बहुत सारी, और उन झोपड़ियों में वो रहते हैं। ना उनको प्रॉपर बिजली का कनेक्शन है, बिजली भी लिए तो कटिया मार कर लिए, ना उनके बच्चों के लिए प्रॉपर स्कूल है, ना पानी की सुविधा है, ना ही उनको कोई आवास मिले हैं। तो इस तरह की जो मुसीबतों से जो लोग जूझ रहे हैं, बेसिकली उनको ये कानून फ़ायदा देगा। और जैसा कि कौशिक जी ने बताया कि बहुत ज़्यादा लोगों की संख्या नहीं है ऐसी कि बहुत ज़्यादा लोगों की लाखों की संख्या में, करोड़ों की संख्या में आ जाए। वो आपको आने वाले साल में भी पता चलेगा कि कितने लोगों ने जो हैं पहले से और कुछ की आने की संभावना है जो आना चाहते हैं, और ख़ास करके जो उन देशों में, अफगानिस्तान, पाकिस्तान में और बांग्लादेश में माइनॉरिटीज़ हैं। तो ये स्पष्ट बात है। और आपको किसी को अगर इस पर कोई संदेह है तो एक बार वो गैजेट निकाल करके पढ़ लेना चाहिए, उसके बाद अपनी राय बनानी चाहिए। मेरा नाम अभिनव पांडे है, मेरे साथ कैमरे के पीछे Prashant है, कौशिक जी हमारे साथ थे। आपको पूरी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।